हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Working Thoughts में स्वागत है। आज इस वीडियो में रीजनिंग के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे जो असिस्टेंट लोको पायलट और Technician के एग्जाम में पूछे गए हैं। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन है कि दी गई श्रृंखला में अगला पद ज्ञात कीजिए। तो जैसा कि हम देख रहे हैं तो क्या-क्या दिया है, बी टू दिया गया है, फिर के के साथ कितना दिया गया है, बारह दिया गया है और टी सेवेंटी टू दिया गया है। नेक्स्ट हमको क्या होगा, फाइंड आउट करना है। तो हम किस तरह से इसको बना सकते हैं, जैसे अगर हम कभी भी लेटर और नंबर का कॉम्बिनेशन देखते हैं तो इससे ये पता चलता है कि या तो ये जो पोजीशन होता है लेटर का उसी से ये नंबर को बनाया गया होगा और प्रत्येक नंबर को हम अलग-अलग सॉल्व करने लगते हैं। दूसरा क्या हो सकता है कि इसको सीरीज़ के तौर पर देखेंगे, इस लेटर का जो रिलेशन होता है नेक्स्ट लेटर से, नेक्स्ट का उसके नेक्स्ट लेटर से, ठीक है, उसके नेक्स्ट का नेक्स्ट लेटर से देखेंगे। तो इसमें अगर देखें हम नंबर को, तो नंबर, नंबर को अगर हम देखते हैं तो नंबर को देखते ही पता चल जाता है इस नंबर का रिलेशन कैसे है इस नंबर से, गुना छः है, ठीक। इधर भी देखते हैं बारह को अगर छः से गुना कर देते हैं तो कितना आ जाता है, बहत्तर आ जाता है। और फिर हम नेक्स्ट के लिए क्या करेंगे, इसको छः से गुना कर देंगे। तो बहत्तर को छः से गुना करेंगे तो क्या नंबर आएगा, ठीक है, सेवेंटी टू को अगर सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, फोर थर्टी टू आ गया। तो यहाँ पर तो फोर थर्टी टू एक होगा ही होगा। अब इस लेटर का लेटर से क्या रिलेशन देखते हैं, बी में अगर नाइन आगे चले जाएंगे तो के आ जाएगा, के में अगर नाइन आगे चले जाएंगे तो टी आ जाएगा, टी में अगर नाइन आगे चले गए तो कितना होगा, जैसे बी का हो गया सेकेंड पोजीशन पे है, दो प्लस नौ ग्यारह, ग्यारह के का होता है, ग्यारह प्लस नौ हो गया बीस, बीस होता है टी का, और बीस प्लस नौ हो गया कितना, उनतीस। चूँकि ये इसको लेटर फॉर्मेट में बनाना है तो छब्बीस तक ही मेरा होता है, छब्बीस जेड का होता है, तो छब्बीस से कितना एक्स्ट्रा होगा, तीन एक्स्ट्रा है, ठीक है, तो तीन मेरा क्या होगा, यही मेरा एक्स्ट्रा होगा। तो जेड के बाद तीन आगे चले जाएगा तो कितना हो जाएगा, सी। तो क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, C four three two. C four three two जो होगा इस क्वेश्चन मार्क के जगह में होगा और इसका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, option number A is the correct answer, ठीक है, ऑप्शन ए। मैं नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, ये डायरेक्शन का क्वेश्चन है कि मित जो है प्रातःकाल सूर्य के सम्मुख होकर साइकिल चलाना प्रारंभ करता है। कुछ समय के बाद वह अपने बाईं ओर पैंतालीस डिग्री मुड़ता और फिर से अपने बाईं ओर अस्सी डिग्री जो होता है घूमता है, वो किस दिशा में है, ठीक है। तो जब भी हम डायरेक्शन का क्वेश्चन बनाएंगे तो एक बात याद रखना है कि ऊपर में जो होता है नॉर्थ होता है यानी उत्तर, नीचे साउथ यानी कि दक्षिण, इधर ईस्ट यानी कि पूर्व और इधर होता है वेस्ट यानी कि पश्चिम, ठीक है। प्रातःकाल सूर्य के सम्मुख होकर साइकिल चलाना प्रारंभ करता है, तो सूर्य के सम्मुख होकर मतलब सूर्य की ओर, तो सूर्य चूँकि ये मान लेते हैं अगर ईस्ट है, ईस्ट में सूर्य उगता है, ठीक है, प्रातःकाल है तो सूर्य कहाँ होगा, ईस्ट में होगा। और ये जो होता है बंदा साइकिल चलाना इधर से स्टार्ट करता है, ठीक है। मीत क्या करता है, ईस्ट की ओर साइकिल चलाना स्टार्ट करता है। कुछ समय के बाद वह अपनी बाईं ओर, तो बाएं दाएं इसमें क्या कैसे देखना होगा कि डायरेक्शन के क्वेश्चन में जब भी मेरा क्या कहा बाएं ओर अगर कहेगा, बाईं ओर कहेगा तो किधर घूमना है, घड़ी के विपरीत दिशा, एंटी क्लॉक, एंटी क्लॉक घूमना है। और अगर दाईं ओर घूम कहेगा घूमना है तो क्लॉकवाइज, यानी कि घड़ी के दिशा में घूमना है, इसको याद रखना है। तो वह 45 डिग्री बाईं ओर यानी कि घड़ी के विपरीत दिशा में, तो घड़ी कैसे ऐसे घूमता है तो हमको इधर घूमना है, तो ऐसे करके घूमेगा तो ऐसे करके इधर चला गया, ठीक है। अगर हम देखें तो यहाँ से ये क्या ले लिया, 45 डिग्री यहाँ से हो गया, ठीक है, 45 डिग्री इधर मूव कर गया। जब इधर 45 डिग्री मूव कर गया और फिर से वो अपनी बाईं ओर 80 डिग्री घूमता है, ठीक है, बाईं ओर 80 डिग्री घूमा, तो बाईं ओर जब 80 डिग्री घूमा तो फिर से ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमेगा। 80 डिग्री घूमने का मतलब क्या है कि मान लेते हैं ये 45 और 45 डबल 90 से थोड़ा सा कम, यानी कि ये मान लेते हैं ये थोड़ा सा कम होगा 90 से, इधर घूम गया, ठीक है, ये मान लेते हैं कितना हो गया, इसके रिस्पेक्ट जो है 80 डिग्री हो गया, ठीक है, ये हो गया 80 डिग्री, ठीक, ये 80 डिग्री घूम गया। अब वह किस डायरेक्शन में है, तो अगर हम बात करें, ये तो हम यहाँ से लेके चले थे, सेंटर इसका यहाँ मान के चले थे। अब इसको अगर सेंटर मान के चले हैं तो ये मान लेते हैं यहाँ से क्या हो गया, ठीक है, ऐसे करके बना देते हैं, प्रारंभिक जो है उसको सेंटर मान लेते हैं। ये तो ईस्ट था, इधर क्या है नॉर्थ है, इधर क्या है साउथ है, इधर क्या है वेस्ट है। तो ये जो है ये अभी किधर है, ये है नॉर्थ और ईस्ट के बीच में, तो यानी क्या हो गया उत्तर पूर्व, ठीक है, उत्तर पूर्व इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो अभी जो इसका पोजीशन होता है यहाँ पे, ये नॉर्थ और ईस्ट के बीच में है, यानी कि उत्तर जो है और पूर्व डायरेक्शन के बीच में है, यानी उत्तर पूर्व कहलाया, यानी कौन सा होगा, option number C is the correct answer, ठीक है। ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है, यदि ए क्रॉस बी का अर्थ क्या होता है, ए बी का पुत्र है, ठीक है, यानी कि क्रॉस का अर्थ अगर बोलें तो इसका मतलब क्या हो गया, पुत्र हो गया। उसके बाद क्या है, ए प्लस बी का अर्थ क्या है, ए बी का पिता है, यानी ये फादर हो गया, पिता हो गया। भाग का अर्थ क्या हो गया, ए भगा बी का अर्थ क्या है, ए बी की पुत्री, यानी ये हो गया पुत्री। उसके बाद क्या हो गया, ए माइनस बी का अर्थ क्या हो गया, पत्नी है, तो ये क्या हो गया, पत्नी हो गई, ठीक। तो एक अभिव्यक्ति है, यानी कि एक सीरीज दिया गया है बी भगा सी, ठीक है, माइनस ए प्लस डी, ठीक है। अब इस सीरीज में हमको बताना है कि बी ए से जो है किस प्रकार संबंधित है, ठीक है। बी जो है ए से किस प्रकार संबंधित है, तो डी के बारे में तो हमको पूछ ही नहीं रहा है। तो हम क्या करेंगे, हमेशा इस टाइप के क्वेश्चन में ये मान लेते हैं राइट टू लेफ्ट चलना है, ठीक है, और ए की जगह में खुद को रखेंगे और अपना रिलेशन निकालेंगे। जैसे पहले हम बता लेते हैं कि भागा का मतलब क्या है, ये तो पुत्री था, ठीक है, और माइनस का मतलब क्या है, ये पत्नी है, ठीक है। तो कैसे एक हो रहा है, ये मेरी पत्नी हो गई और पत्नी की पुत्री मेरी कौन हो गई, पत्नी की पुत्री मेरी भी पुत्री हो गई, यानी बी कौन हो गया, मेरी पुत्री हो गया, यानी कि हम कौन है, ए थे ना, तो बी कौन हो गया, पुत्री हो गया, तो ए का पुत्री कौन हो गया, बी हो गया, ठीक है। अब देखते हैं हमको पूछ क्या रहा है, बी ए से किस प्रकार संबंधित है। ये बी जो है ए का कौन हो गया, पुत्री हो गया, तो करेक्ट आंसर क्या होगा, सी हो गया, पुत्री, ठीक है। अगर हमको पूछता कि ए जो है बी का कौन हो गया, अगर बी ए का पुत्री हो गया तो ए या तो पिता होगा या माता होगा, तो हम कैसे पता करेंगे कि या पिता होगा या माता होगा। देखिए पिता का क्या होता है जेंडर, मेल हो गया, और पिता पत, माँ का जेंडर कौन सा हो गया, फीमेल हो गया। तो कैसे पता करना है, इसके आगे जो सिंबल है उससे उसका जेंडर पता कर लेंगे। जैसे प्लस है तो प्लस वाला जेंडर पिता के लिए होता है, तो ये जो है ए मेल जेंडर होगा, ठीक है। जेंडर पता करने उसके आगे वाले सिंबल से देखेंगे, ये चूंकि प्लस मेल जेंडर है, पिता है तो मेल जेंडर हो गया, तो ये भी मेल होगा, तो बी का ए कौन हो गया, पिता हो गया। अगर फीमेल रहता तो क्या हो जाता, माता हो गया होता, लेकिन यहाँ मेल जेंडर है तो ये क्या हो गया, पिता हो गया। लेकिन यहाँ पूछ रहा है कि बी ए का कौन सा लगा, तो पुत्री लग गया, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर कौन सा हो गया, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। इसको जो और एक तरीका से बना सकते हैं कि जैसे बी भगा सी का मतलब क्या है, बी भगा सी का मतलब हो गया बी जो है सी की पुत्री है, तो ऐसे भी बना सकते हैं कि बी जो है सी का कौन हो गया, पुत्री हो गया। उसके बाद माइनस है, सी माइनस ए का मतलब क्या हो जाएगा, माइनस का पत्नी हो गया, सी जो है ए की पत्नी हो गई, सी ए की पत्नी हो गई, तो इस तरह सी ए की पत्नी हो गई, ये पत्नी के लिए ये सिंबल माइनस, ठीक है। यानी कि क्या हो गया इससे, बी अगर सी का पुत्री हो गया और ये दोनों पति पत्नी हो गया तो बी भी ए का क्या हो गया, पुत्री हो गया। तो इस टाइप से भी हम निकाल सकते हैं, दोनों में से कोई भी, दोनों आंसर सही होगा, ठीक है। क्वेश्चन ये भी ब्लड रिलेशन का इसमें कह रहा है ए जो है बी की बहन है, ए क्या हो गया, बी का बहन हो गया, तो यहाँ कर लेते हैं ए क्या हो गया, बी का बहन हो गया, ए और बी क्या हो गया, भाई बहन है, लेकिन ए क्या है, फीमेल है और ये मेल है। बी की शादी डी से हुई है, बी की शादी क्या होगा, डी से हो गया, ठीक है। यानी ये क्या हो गया, चूंकि ये मेल है तो ये क्या होगा, फीमेल हो गया, क्योंकि ये वाइफ हस्बैंड है, ठीक है। बी और डी की पुत्री कौन है, जी है, एक ही जगह दे देते हैं जी, और ये क्या हो गया, पुत्री हो गया, ठीक है।
जी का ए से क्या संबंध है, जी का ए से क्या संबंध है, ठीक है। चूँकि जी जो है बी की पुत्री हो गया और ये बी की बहन हो गया, तो जो जी का ये कौन हो गया, फादर हो गया, और फादर का बहन जी का कौन लगेगा, फुआ लगेगा ना, तो ये हो गया फुआ। और फुआ को इंग्लिश में क्या कहते हैं, आंट कहते हैं, ठीक है, आंट कहते हैं, या हिंदी में क्या कहेंगे, फुआ कहेंगे। फादर के भाई को क्या हो गया, फादर के बहन को क्या कहते हैं, फुआ कहते हैं, और भाई को क्या कहते हैं, चाचा कहते हैं, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ये तो चूंकि फुआ हो गया तो ए जी का कौन लग गया, फुआ लग गया, लेकिन जी का कौन लग गया, ए जो है, जी जो है ए का कौन लग गया, भतीजी लग गई। अगर चाचा रहता तो भी भतीजी हो जाता, ठीक है, ये क्या हो गया, भतीजी हो गया। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भतीजी। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है यदि किसी घड़ी का दर्पण प्रतिबिंब जो है यानी कि मिरर इमेज जो है तीन पंद्रह का समय दर्शाता है, किसी घड़ी का में अगर तीन पंद्रह बज रहा है तो उसका अगर मिरर इमेज देखेंगे तो वो कितना होगा वो फाइंड आउट करना है। तो मिरर इमेज को निकालने का क्या तरीका है, जैसे यहाँ समय क्या दिया है तीन बज के पंद्रह मिनट, ठीक है। तो इसको क्या करेंगे, जब भी देखिए अगर 11 से 1 के बीच में समय है, ठीक है, 11 से 1 के बीच में समय है तो हम 24 घंटा में घटाएंगे, ठीक है। तो 24 घंटा को कैसे लिख सकते हैं, तेईस बजकर साठ मिनट, ये तो 24 घंटा हो क्योंकि ये मिनट है एक घंटा का होता है। अगर ऐड कर दिए 23 घंटा प्लस ये हो गया एक आवर, तो चूँकि आवर और मिनट के फॉर्मेट में इसको क्या लिख सकते हैं, तेईस साठ। तो अगर समय 11 और 1 के बीच में रहा तो इसको तेईस साठ से माइनस करेंगे, और इसके अलावा को, कोई भी समय रहे उसको क्या करेंगे, 12 घंटे माइनस करेंगे, यानी कि ग्यारह बजकर साठ मिनट। क्योंकि ये वाला जो है आवर और मिनट के फॉर्मेट में है, इसलिए इसको भी क्या करना होगा, आवर और मिनट के फॉर्मेट में माइनस करना होगा, ठीक है। तो ये तीन बजकर पंद्रह मिनट अगर माइनस कर दिए तो कितना होगा, ये हो गया पैंतालीस और ये हो गया आठ, तो आठ बजकर पैंतालीस मिनट इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। लेकिन इसमें क्या याद रखना है कि अगर ग्यारह से एक के बीच में रहेगा तो तेईस साठ से माइनस करेंगे, ठीक है, और अगर इसके अलावा कुछ भी रहे तो ग्यारह साठ से माइनस करेंगे, ठीक है। एक क्वेश्चन वाटर इमेज का भी पूछता है, ठीक है, जल प्रतिबिंब का। क्लॉक का अगर कोई टाइम दिया जाएगा उसका जल प्रतिबिंब क्या होगा, तो इसके लिए क्या करना होगा कि अठारह बजकर जो है तीस मिनट से माइनस करना होगा, ठीक है। इसको अठारह तीस से माइनस करेंगे तो उसका वाटर इमेज निकल जाएगा, ठीक है। अगर मेरा समय जो है, अगर मेरा टाइम जो है आवर मिनट, जैसे ये वाला क्या दिया आवर और मिनट के फॉर्म में दिया है, तो आवर मिनट और क्या है सेकंड के फॉर्मेट में दिया है। यही अगर मान लेते हैं तीन बजकर पंद्रह मिनट और क्या हो गया, मान लेते हैं कि पंद्रह सेकेंड हो गया, ठीक है, तीन बजकर पंद्रह मिनट पंद्रह सेकेंड के फॉर्मेट में दिया है, तो इसका दर्पण इमेज कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो जो मेरा बेसिक होगा वो इसी फॉर्मेट में होगा, हमको इसी में घटाना है। तो आवर तो तेईस हो गया। अब मिनट जो है कैसे लिखे हैं, साठ मिनट है, साठ मिनट को कैसे लिख सकते हैं, अगर सेकंड में मान लेते हैं कि इसको साठ मिनट को लिख सकते हैं फिफ्टी नाइन मिनट प्लस एक मिनट, एक मिनट बराबर साठ सेकंड, तो मिनट के जगह में फिफ्टी नाइन दे दिए और सेकंड के जगह में क्या दे दिए, साठ सेकंड दे दिए। यही तो एक मिनट के बराबर हो गया, साठ मिनट के बराबर फिफ्टी नाइन मिनट साठ सेकंड बोले या साठ मिनट बोले, बात तो एक ही हुआ। अब इसमें इसको घटा देंगे तीन, चूँकि ये जो है क्या है तीन बजकर पंद्रह मिनट ग्यारह से एक के बीच में नहीं आ रहा, इसलिए इसमें से करना चाहिए था। यहाँ ग्यारह सिर्फ लिख देंगे और फिफ्टी नाइन मिनट साठ सेकेंड, तो यहाँ कितना कितना हो गया पंद्रह और ये हो गया पंद्रह, तो ये कितना हो गया, ये हो गया पैंतालीस और ये भी हो गया पैंतालीस और ये हो गया आठ, तो इसका मतलब क्या हो गया, सॉरी ये हो गया चार और ये हो गया चार, तो आठ बजकर चौवालीस मिनट पैंतालीस सेकेंड जो होगा इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, अगर ये आवर मिनट और सेकंड के फॉर्मेट में दिया रहेगा तो, ठीक है। क्वेश्चन में कह रहा है, ये सिलोलिज्म का क्वेश्चन, इसमें कह रहा है कथन है कि सभी युवतियां जो है नर्तकी है, सभी युवतियां क्या है, नर्तकी है। तो अगर सभी युवतियां ले लें, ठीक है, ये युवतियां हो गया, तो ये क्या हो गया, नर्तकी हो गया। सभी युवतियां जो हो गया क्या हो गया, नर्तकी हो गया, और सभी नर्तकी जो है संगीतज्ञ हो गया, तो ये भी इसके अंतर्गत आ गया, ठीक है, संगीतज्ञ हो गया। अब निष्कर्ष में क्या कह रहा है कि कुछ युवतियां संगीतज्ञ नहीं है, दूसरा निष्कर्ष कर रहा है कुछ संगीतज्ञ युवतियां मतलब युवतियां नहीं है, ठीक। तो इसमें एक बात याद रखना है नोट करके कि अगर मेरा जो स्टेटमेंट है, कथन है, वो अगर क्या हो गया पॉजिटिव होगा, तो मेरा जो कंक्लूजन होगा वो भी हमेशा पॉजिटिव होगा। अगर कंक्लूजन नेगेटिव दिया है तो उसको हम डायरेक्टली कट कर देंगे, ठीक है। अगर मेरा स्टेटमेंट क्या है, नेगेटिव है, तो मेरा कंक्लूजन भी क्या होगा, नेगेटिव होगा, ये अटल सत्य है। तो यहाँ जो है कथन तो मेरा पॉजिटिव है, कहीं तो नेगेटिव नहीं है कथन, लेकिन मेरा जो कंक्लूजन है दोनों नेगेटिव है, इसलिए डायरेक्टली आंख बंद करके हम ऑप्शन नंबर जो पहला कंक्लूजन दिया है वो भी गलत कर देंगे और जो दूसरा कंक्लूजन है वो भी गलत कर देंगे। इसमें सिर्फ देखना ही नहीं है, नेगेटिव है और स्टेटमेंट मेरा क्या है, पॉजिटिव है, तो मेरा क्या दोनों कथन गलत हो जाएगा और ऑप्शन नंबर जो डी होगा कि दोनों निष्कर्ष गलत है, वो मेरा करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन नंबर सीरीज का है, इसमें दिया गया है कि जो लूप संख्या है वो क्या होगा। तो हम देख रहे हैं जीरो है, टू है, सिक्स है, ट्वेल्व है, ट्वेंटी है और थर्टी है और क्वेश्चन मार्क है, ठीक है। तो हम देख रहे हैं कि इसको अगर दो से गुना कर दिए तो गुना के फॉर्मेट पे नहीं होगा। अगर गुना के फॉर्मेट में होता तो क्या हो जाता, चार छः, ठीक है। ये देखिए डिफरेंस, यहाँ डिफरेंस निकालते हैं, दो हो गया, यहाँ डिफरेंस कितना हो गया, चार हो गया, ठीक है। क्योंकि अगर गुना होता तो ये भी जीरो होता, ठीक है। तो डिफरेंस निकाल के देखते हैं, दो हो गया, चार हो गया, फिर यहाँ क्या छः हो गया, फिर यहाँ क्या हो गया, आठ हो गया, फिर यहाँ क्या हो गया, दस हो गया। कैसे बढ़ रहा है, ये देखिए दो बढ़ रहा है यहाँ पर, फिर यहाँ क्या दो का डिफरेंस हो गया, यहाँ का दो का डिफरेंस हो गया, यहाँ दो का डिफरेंस हो गया, तो इधर भी दो का डिफरेंस होगा और यहाँ बारह हो जाएगा, ठीक है। बीस और दस क्या हो गया, तीस, बारह आठ क्या हो गया, बीस, उसी तरह तीस और बारह यहाँ क्या हो गया, बयालीस हो जाएगा। तो ये आंसर हो जाएगा क्या, बयालीस, फोर्टी टू, ठीक है। फोर्टी टू इसका करेक्ट आंसर होगा। तो ऑप्शन नंबर जो बी होगा फोर्टी टू इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। यदि हाइट का मतलब चौदह सौ चालीस है, ठीक है, ये हाइट हो गया और इसका वैल्यू जो है कितना दिया है, चौदह सौ चालीस दिया है, तो कैसे है होगा। तो ये जो न्यूमेरिकल वैल्यू आया है, ये इसका पोजीशन कितना होता है, आठ है, ये कितना है, नाइन है, ये कितना है, चार है और ये कितना है, पाँच है, ठीक। हम देख रहे हैं इसमें एक जीरो लगा हुआ है और इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन भी पाँच चौक बीस यानी ट्वेंटी में एक जीरो लगा हुआ है, तो हो सकता है कि इनको सभी को मल्टीप्लाई कर दें तो आ जाएगा। तो जैसे आठ नम बहत्तर, बहत्तर को अगर जैसे हम ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आंसर आ जाता है, चौदह सौ चालीस, ठीक है। तो यही है कि जो भी लेटर दिया है उसका जो पोजिशनल वैल्यू होता है उसका मल्टीप्लिकेशन ये आंसर देता है। उसी तरह हमको क्या निकालना है, वाइड का निकालना है, ठीक है। तो वाइड में ये कितना होता है, ट्वेंटी थ्री होता है, नाइन होता है, फोर होता है और फाइव होता है। तो इससे पता चल जाता है, यहाँ भी देखिए आप लास्ट में डी ई है यानी एक जीरो तो देगा ही ट्वेंटी, तो इसमें से तीन तीन आंसर जो है जीरो वाला, इसलिए मल्टीप्लिकेशन करके देखना होगा। तेईस गुने नौ गुने ट्वेंटी, तो कितना होगा आंसर, नौ तिया सत्ताईस। सिर्फ अगर हम यूनिट डिजिट को गुना करके देखें तो नौ तिया सत्ताईस और सत्ताईस को दो से अगर गुना करेंगे तो चौवन होता है, यानी कि चार होना चाहिए यहाँ पर, और इसके आगे तो एक जीरो यहाँ पर होना चाहिए, यानी लास्ट वाला जो दो डिजिट होगा वो फोर जीरो होगा। तो इसमें जो ऑप्शन नंबर सी में ऐसा आंसर है, तो option number C is the correct answer. तो अगर गुना करेंगे तो इसको इकतालीस सौ चालीस ही आएगा, ठीक है।